राधे राधे, जय श्री कृष्णा। kahani sangrah में हमारे सभी श्रोताओं का हार्दिक अभिनंदन है। बंधुओं, आज की वीडियो में हम पुरुषोत्तम मास की परमा एकादशी व purushottami ekadashi का महात्म्य आप लोगों के लिए लेकर आए हैं। यह पुरुषोत्तम मास की, मल मास की तथा अधिक मास की ekadashi संपूर्ण पापों का नाश करने वाली व दरिद्रता को हरने वाली है। आइए हम ekadashi का महात्म्य व कथा श्रवण करें। इससे पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर एंड लाइक अवश्य करें। संपूर्ण जानकारी के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें। एक बार अर्जुन ने भगवान श्री कृष्ण से कहा, हे कमल नयन, आपके मुख से मैं शुक्ल पक्ष की ekadashi का विस्तार पूर्वक वर्णन सुन चुका हूँ। अतः आप कृपा करके मुझे अधिक मास के कृष्ण पक्ष की ekadashi का महात्म्य सुनाने की कृपा करें। इस ekadashi का नाम क्या है तथा इस ekadashi में किस देवता का पूजन किया जाता है, इस व्रत को करने से किस फल की प्राप्ति होती है तथा इस व्रत की विधि क्या है, समस्त जानकारी कृपा करके आप मुझे देने का कष्ट करें। अर्जुन की बात को सुनकर भगवान श्री कृष्ण बोले, हे अर्जुन, अधिक मास के कृष्ण पक्ष में जो ekadashi आती है उसे परमा एकादशी या purushottami ekadashi के नाम से जाना जाता है। वैसे तो प्रत्येक वर्ष में 24 एकादशियां होती हैं, परंतु अधिक मास या मल मास को जोड़ लिया जाए तो वर्ष में 26 एकादशियां होती हैं। अधिक मास में दो ekadashi होती हैं जो पद्मिनी ekadashi और परमा एकादशी के नाम से जानी जाती हैं। इसके व्रत करने से सभी पाप नष्ट हो जाते हैं तथा मनुष्य को इस लोक में समस्त सुख पाकर परलोक में सदगति की प्राप्ति होती है। इसका व्रत विधान अनुसार करना चाहिए और भगवान विष्णु को धूप, दीप, नैवेद्य, पुष्प आदि से पूजन करना चाहिए। इस ekadashi की पावन कथा जो महर्षियों ने काम्पिल्य नगरी में सुनाई थी वह मैं तुमसे कहता हूँ, ध्यान पूर्वक सुनो। काम्पिल्य नगरी में सुमेधा नाम का एक अत्यंत धर्मात्मा ब्राह्मण रहता था। उसकी पत्नी अत्यंत पवित्र तथा पतिव्रता थी। किसी पूर्व जन्म के पाप के कारण वह दंपति अत्यंत दरिद्रता का जीवन व्यतीत कर रहे थे। ब्राह्मण को भिक्षा मांगने पर भी भरपेट अन्न खाने को नहीं मिलता था। उस ब्राह्मण की पत्नी वस्त्रों से रहित होते हुए भी अपने पति की सेवा सत्कार में लगी रहती थी तथा अतिथि को अपने हिस्से का अन्न देकर स्वयं भूखी रह जाती थी और पति से कभी भी किसी भी वस्तु की कामना नहीं करती थी। दोनों पति पत्नी घोर निर्धनता का जीवन व्यतीत कर रहे थे। एक दिन अपनी निर्धनता से परेशान होकर ब्राह्मण ब्राह्मणी से बोला, हे प्रिय, जब मैं धनवानों से धन की याचना करता हूँ तो वह मुझे धन देने से मना कर देते हैं। गृहस्थी धन के बिना नहीं चलती, इसलिए यदि तुम्हारी सहमति हो तो मैं परदेश जाकर कुछ काम करूं, क्योंकि विद्वानों ने कर्म की ही प्रशंसा की है। ब्राह्मण की बात को सुनकर ब्राह्मणी विनीत भाव से बोली, हे स्वामी, मैं आपकी दासी हूँ। पति अच्छा या बुरा जो भी कहे पत्नी को वही करना चाहिए। मनुष्य को पूर्व जन्म में किए गए कर्मों का फल इस जन्म में भोगना पड़ता है। भाग्य में अगर सुख नहीं लिखा होता तो सुमेरु पर्वत पर निवास करने पर भी उसे स्वर्ण की प्राप्ति नहीं होती। पूर्व जन्म में जो मनुष्य विद्या और भूमि दान करते हैं उन्हें अगले जन्म में विद्या और भूमि की प्राप्ति होती है। इसी प्रकार जो व्यक्ति पूर्व जन्म में अन्न का दान करते हैं उसे ही जन्म मिलने पर धन की प्राप्ति व अन्न की प्राप्ति होती है। विधि के विधान को टाला नहीं जा सकता। यदि कोई मनुष्य दान नहीं करता तो प्रभु उसे खाने को अन्न नहीं देते। इसलिए आपको इसी स्थान पर रहना चाहिए, क्योंकि मैं आपका बिछोह सह नहीं कर सकती। पति बिना स्त्री की माता पिता भाई ससुर तथा संबंधी आदि सभी निंदा करते हैं। इसलिए हे स्वामी, कृपा करके आप कहीं न जाएं। जो भाग्य में लिखा है वह यही प्राप्त हो जाएगा। पत्नी की ऐसी सलाह मानकर ब्राह्मण परदेश नहीं जाता है। इसी प्रकार उन दोनों का समय व्यतीत हो रहा था। एक बार हरि कृपा से कौंडिन्य ऋषि उनके नगर में पधारे। ऋषि को देखकर ब्राह्मण सुमेधा अपनी स्त्री सहित ऋषि को प्रणाम किया और बोला, आज हम धन्य हो गए, आपके दर्शन से हमारा जीवन सफल हो गया। ऋषि को उन्होंने उचित आसन पर बिठाकर आदर सत्कार कर भोजन कराया। भोजन देने के बाद पतिव्रता ब्राह्मणी ऋषि से बोली, हे ऋषिवर, कृपा कर आप मुझे दरिद्रता का नाश करने की कोई विधि बताइए। मैंने अपने पति को परदेश में जाकर धन कमाने से रोका है। मेरे भाग्य से आप यहाँ पधारे हैं। मुझे पूर्ण विश्वास है कि अब मेरी दरिद्रता शीघ्र ही नष्ट हो जाएगी। अतः आप हमारी दरिद्रता नष्ट करने के लिए कृपा करके कोई आसान सा उपाय बताइए। ब्राह्मणी की बात को सुनकर कौंडिन्य ऋषि बोले, हे ब्राह्मणी, मल मास के कृष्ण पक्ष की परमा एकादशी के व्रत से सभी पाप, दुख और दरिद्रता आदि नष्ट हो जाते हैं। जो मनुष्य इस व्रत को करता है वह धनवान हो जाता है। इस व्रत में नृत्य गायन सहित रात्रि में हर जागरण करना चाहिए। यह एकादशी धन, वैभव देने वाली है तथा पापों का नाश कर उत्तम गति को प्रदान करने वाली होती है। धनपति कुबेर ने इसी एकादशी व्रत का पालन किया था, जिससे प्रसन्न होकर भगवान भोलेनाथ ने उन्हें धना अध्यक्ष का पद प्रदान किया। इसी व्रत के प्रभाव से सत्यवादी राजा हरिश्चंद्र ने पुनः अपने पुत्र और पत्नी राज्य सहित प्राप्त कर लिया था। तदन उपरांत कौंडिन्य ऋषि ने उन्हें एकादशी के व्रत का समस्त विधान कह सुनाया। ऋषि ने कहा, हे ब्राह्मणी, पंचरात्रि व्रत इससे भी ज्यादा उत्तम है। परमा एकादशी के दिन प्रातः नित्य कर्म से निवृत्त होकर विधि पूर्वक पंच रात्रि व्रत का संकल्प लेकर व्रत करना चाहिए। जो मनुष्य एकादशी से पूर्णमासी तक पंचरात्रि का निर्जल व्रत करते हैं, वे अपने माता-पिता और स्त्री सहित स्वर्ग को जाते हैं। जो मनुष्य पांच दिन तक संध्या को भोजन करते हैं, वे स्वर्ग को जाते हैं। जो मनुष्य स्नान करके पांच दिन तक ब्राह्मणों को भोजन कराते हैं, वे समस्त संसार को भोजन कराने का पुण्य फल पाते हैं। जो मनुष्य इस व्रत में अश्वदान करते हैं, उन्हें तीनों लोकों को दान करने का पुण्य फल प्राप्त हो जाता है। जो मनुष्य उत्तम ब्राह्मण को इस दिन तिल का दान करते हैं, वे तिल की संख्या के बराबर वर्षों तक विष्णु लोक में वास करते हैं। जो मनुष्य घी का पात्र दान करते हैं, वह सूर्य लोक में निवास करते हैं। जो मनुष्य पांच दिन तक ब्रह्मचर्य का पालन करते हैं, वे देवांगनाओं के साथ स्वर्ग में निवास करते हैं। हे ब्राह्मणी, तुम अपने पति के साथ इसी व्रत को धारण करो, जिससे तुम्हें अवश्य ही सिद्धि और अंत में स्वर्ग की प्राप्ति होगी। कौंडिन्य ऋषि के वचनानुसार ब्राह्मण और ब्राह्मणी ने परमा एकादशी का पांच दिन तक लगातार व्रत किया। व्रत पूर्ण होने पर ब्राह्मण की स्त्री ने एक राजकुमार को अपने घर आते हुए देखा। राजकुमार ने ब्रह्मा जी की प्रेरणा से एक उत्तम, जो सब सुविधाओं से भरपूर था, ऐसा घर उन्हें प्रदान किया। तदन उपरांत राजकुमार ने आजीविका के लिए एक गांव भी ब्राह्मण को दिया। इस प्रकार ब्राह्मण और उसकी स्त्री की दरिद्रता एकादशी व्रत के पुण्य प्रभाव से दूर हो जाती है। वे पृथ्वी पर काफी वर्षों तक सुख भोगने के पश्चात अंत में पति पत्नी दोनों विष्णु लोक को प्रस्थान करते हैं। तो बंधुओं, ये थी परमा एकादशी व्रत की महात्म्य व कथा। अगर आपको हमारी प्रस्तुति अच्छी लगी हो तो आप हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब व शेयर अवश्य करें।